दोस्तों, आप जब अपने परिवार या दोस्तों के साथ घूमने जाते हैं, तो आप सबसे पहले होटेल की बुकिंग के लिए सबसे ज्यादा सावधन रहते हैं। क्योंकि अक्सर होटेल में कमरा मिलना बहुत कठिन हो जाता है, इसके लिए आप घर से ही ऑनलाइन बुकिंग करना ज्यादा पसंद करते हैं। होटेल जितना शांदार होता है, घूमने का मज़ा उतना ही ज्यादा बढ़ जाता है। लेकिन क्या आपने कभी इन कुछ होटेल्स की चमक धमक के पीछे की सचाई पता लगाने की कुशिश की है तो आज हम आपको कुछ होटेल से जुड़ी कुछ ऐसी सीक्रेट बातें बताने जा रहे हैं जिने जानकर शायद आप अगली बार होटेल में रुकने से पहले सौ बार सोचेंगे लेकिन यदि आपने हमारा ये रहस्य टॉक शो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को दबा कर साथ में लगी घंटी को भी दबा दीजिए ताकि हमारी वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले जब भी आप अपने होटेल के कमरे में जाते हैं तो सबसे पहले आप कमरे की साफ सफाई और बैडशीट बदलने के लिए होटेल स्टाफ से कहते हैं आपको नीचे इंतजार करवाया जाता है और कमरा तैयार होने पर आपको इसकी सूचना भी दी जाती है आप जैसे ही कमरे में जाते हैं तो नई बैडशीट देख कर खुश हो जाते हैं लेकिन आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि कमरे की बैडशीट को होटल स्टाफ द्वारा रोज नहीं बदला जाता नजाने कितने कस्टमर की यूज के बाद ही इसे धोया जाता है और वो भी जब तब वो ज्यादा गंदी दिखाई देने लग जाए बस उसे कमरे में कुछ इस तरह से बिचाया जाता है कि वो देखने में साफ लगे होटैल के कमरे में आपकी प्यास बुझाने के लिए आकर्शक दिखने वाले पानी के गिलास पानी के साथ रखे जाते है लेकिन आप ही जानकर आश्चेरे चकित रह जाएंगे कि इन पानी के गिलासों को कभी धोया ही नहीं जाता इन्हें या तो टीशू पेपर से पॉंच कर रख दिया जाता है या फिर धोया भी जाता है तो उसके लिए कमरे के बाथरूम का सिंग की यूज किया जाता है ये बात बेशक आपको अजीब लगे पर ये सच है जिसका खुलासा वेटर की नौकरी कर चुके कई लोगों ने किया है आप जैसे ही यात्रा की अपनी थकान उतारने के लिए कमरे के बाथरूम में जाते हैं वहां रखे तॉलिये देखकर आपकी तबेद खुश हो जाती है लिगन आप ही जानकर चौक जाएंगे कि इन तॉलियों को महीनों महीनों तक नहीं धोया जाता बस इन पर खुशबूदार फ्रेशनर छड़क कर प्रेस कर दी जाती है और कुछ इस तरह से इने रखा जाता है कि ये देखने में बिल्कुल नए लगे और आपको एहसास ही नहीं होता कि आपके कंदों पर टंगा तोलिया नजाने कितने लोग प्रियोग कर चुके हैं होटेल की रेटिंग वर रिवियू हम ज्यादा तर होटेल की बुकिंग ऑनलाइन करना ही पसंद करते हैं और ऑनलाइन बुकिंग कराते समय हम प्राथमिक्ता देते हैं उन होटेल को जिनकी रेटिंग और रिवियू शानदार हो लेकिन सच्चाई ये है कि ज्यादा तर ये rating व review होटेल के स्टाफ द्वारा ही किये जाते हैं कई बार ये rating व review होटेल माले कुछ website से पैसे दे कर भी कराते हैं नमबर 5, कमरे में स्टाफ के entry ज्यादा तर आपने सुना या देखा होगा कि होटेल स्टाफ कमरे में तभी आ सकता है जब आप कमरे में हो लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि होटेल स्टाफ आपकी गयर मौझूदगी में बिना आपकी permission के भी आ सकता है क्योंकि स्टाफ के पास हर कमरे की दो चाबियां होती है एक आपके पास और दूसरा होटेल स्टाफ खुद रखता है इसलिए आपको साउधान रहने की जरूरत है कि कमरे से बाहर जाते वक्त अपनी बेश कीमती चीजों को बाहर खुला न छोड़ कर जाए बलकि उन्हें या तो साथ ले ले या फिर अपने बैग में ताला लगा कर रख दे तो दोस्तों मीद करता हूँ कि आप भविश्य में होटेल जाने से पहले ये सभी बातें ध्यान में रखेंगे यदि आपके साथ होटेल में कोई बुरा एक्सपीरियंस हुआ है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा साथी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक वे शेर जरूर करें हमारे साथ अंत तक जुड़े रहने के लिए शुक्रिया